टीवी actress tunisha Sharma की मौत के मामले में उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ चुकी है। इस मामले में आरोपी बनाए गए को स्टार शीजान खान को चार दिन की पुलिस रिमांड में भेजा जा चुका है। तुनिशा शर्मा ने रोमांटिक ड्रामा फिल्म फितूर से बॉलीवुड में अपनी करियर की शुरुआत की थी। इस फिल्म में अभिनेत्री ने कैटरीना कैफ के बचपन का किरदार निभाया था। ऐसे में दिवंगत अभिनेत्री की मौत पर निर्देशक अभिषेक कपूर ने दुख जताते हुए कहा, तुनिशा शर्मा के निधन से सदमे में हूँ और बहुत दुखी हूँ। मैंने उनके साथ फितूर में काम किया था। वह तेरह साल की एक यंग, टैलेंटेड और अनुशासित अभिनेत्री थी। ये बहुत दिल दहला देने वाला है। उनके परिवार को शांति मिले। हरि ओम। All India cine worker association ने तुनिशा शर्मा की मौत की जांच विशेष जांच दल एसआईटी से कराने की मांग की है। सुरेश गुप्ता ने कहा है कि आज वह इस सेट पर गए और जहां तुनिशा शर्मा ने कथित तौर पर आत्महत्या की थी, वो बोले वहां निश्चित रूप से कुछ गलत हुआ है। सरकार को इस मामले पर ध्यान देना चाहिए और एसआईटी बनाकर इसकी जांच करनी चाहिए। बहुत कुछ सामने आएगा। तुनिशा शर्मा की मौत के बाद उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी सामने आ गई है, जिसमें उनकी मौत का कारण दम घुटना बताया जा रहा है। इतना ही नहीं, एक्ट्रेस के अंतिम संस्कार पर भी एक अपडेट सामने आया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तुनिशा शर्मा का अंतिम संस्कार सत्ताईस दिसंबर यानी कि कल किया जाएगा। दिवंगत अभिनेत्री तुनिशा शर्मा के चाचा पवन शर्मा ने कहा है कि घटना से करीब दस दिन पहले एक्ट्रेस को एंजाइटी अटैक आया था। उन्होंने कहा, अली बाबा शो शुरू होते ही तुनिशा और शीजान एक दूसरे के करीब आ गए थे। लगभग दस दिन पहले तुनिशा को एंजाइटी अटैक भी आया था। इसके बाद उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। जब मैं और उसकी मां मिलने गए तो तुनिशा ने बताया कि उसके साथ गलत हुआ है, उसे धोखा दिया गया है। तुनिशा शर्मा की मौत की खबर से सभी लोगों को गहरा झटका लगा है। कोई भी इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहा है कि तुनिशा ने महज बीस साल की उम्र में मौत को गले लगा लिया। सभी लोग अभिनेत्री को याद कर रहे हैं। इसी क्रम में तुनिशा शर्मा की याद में अब उनकी खास दोस्त और टीवी एक्ट्रेस रीम शेख ने इमोशनल पोस्ट लिखा है। रीम ने पोस्ट पर लिखा, मुझे पता है कि दुनिया ने तुम्हारे साथ सही नहीं किया, मुझे माफ कर दी। मुझे उम्मीद है कि अब तुम्हारी आत्मा को शांति मिलेगी। तुनिशा शर्मा के आत्महत्या के मामले में दायर की गई एफआईआर से पता चला है कि अभिनेत्री और शीजान खान एक दूसरे को डेट कर रहे थे। इतना ही नहीं, दोनों का अभी पंद्रह दिन पहले ही ब्रेकअप हुआ था। तुनिशा शर्मा कथित तौर पर डिप्रेशन में थी और संदेह जताया जा रहा है कि उनकी आत्महत्या का कारण यही है। दरअसल तुनिशा ने शनिवार को अपने टीवी शो अली बाबा के सेट पर आत्महत्या कर ली थी। उन्होंने अपने को स्टार शीजान मोहम्मद खान के मेकअप रूम में फांसी लगा ली थी। बता दें कि तुनिशा के आत्महत्या करने के बाद उनकी मां ने शीजान पर कई गंभीर आरोप भी लगाए हैं। एक्ट्रेस की मां के मुताबिक शीजान के उकसावे की वजह से ही उनकी बेटी ने ऐसा कदम उठाया है। तुनिशा की मां की शिकायत पर शीजान के खिलाफ धारा तीन सौ छह के तहत एफआईआर दर्ज कर ली गई है। देर रात पूछताछ के बाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार भी कर लिया है। फिलहाल एक्टर चार दिन की पुलिस रिमांड पर है। ब्यूरो रिपोर्ट, magahi awazz.